आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हमें इस क्वेश्चन में बोल रखा है कि the number of words that can be formed, ठीक है, taking four letters of the word syllabus. तो SYLLABUS का हम क्या करेंगे, चार वर्ड लेंगे और उससे हमें क्या नंबर ऑफ वर्ड्स, जो चार लेटर का वर्ड है वो कितने नंबर ऑफ वर्ड्स अपन फॉर्म कर सकते हैं, ये हमसे पूछा गया है। और कंडीशन दे रखा है कि दो लेटर हमारे डिस्टिंक्ट होने चाहिए अलग अलग, और जो दो लेटर है वो सेम लेटर होना चाहिए, I like, I like का मतलब सेम, ठीक है। तो देखो यहाँ पे SYLLABUS अपन देखें तो SYLLABUS, SYLLABUS, ठीक है, डबल एल है, SYLLABUS, ऐसा कुछ वर्ड लिखा हुआ है। तो इसमें अपन देखते हैं कि कौन कौन कब कब रिपीट हुआ है। तो एस मेरा देखो यहाँ पे दो बार रिपीट हुआ है, तो एस का नंबर टू है, ठीक है। और वाई हमारा कितना बार रिपीट हुआ है, एक बार। फिर एल देखो, एल हमारा दो बार रिपीट हुआ है, ठीक है। और ए, ए हमारा एक बार रिपीट हुआ है, बी भी हमारा एक बार, और यू एक बार रिपीट हुआ है, ठीक है। तो टोटल कितने हो गए यहाँ पे लेटर, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ लेटर है। और यहाँ भी देखो two three five seven, sorry six seven eight, eight, eight word है यहाँ भी, ठीक है। तो ये टोटल हमारे एट वर्ड हो गए। अब इनसे हमें क्या करना है, फोर लेटर का वर्ड बनाना है। कंडीशन दे रखा है हमें, तो सबसे पहले फोर लेटर का कोई वर्ड चाहिए, फोर लेटर्स का, ठीक है। और कंडीशन इसमें क्या दे रखा है, इसके बाद ये कंडीशन दे रखा है कि टू डिस्टिंक्ट हो और फिर टू अलाइक, अलाइक का मतलब सेम, ठीक है। अब देखो ऐसा अपन करने के तरीके देखो, दो डिस्टिंक्ट हमें चूज करना है, तो डिस्टिंक्ट चूज करना है मतलब यहाँ पे देखो अपन कैसे कैसे कर सकते हैं टू डिस्टिंक्ट चूज। तो सबसे पहले तो इसका केस बना लेते हैं, दो डिस्टिंक्ट और दो अलाइक का। तो देखो अपन क्या कर सकते हैं दो डिस्टिंक्ट के लिए, ठीक है। तो दो डिस्टिंक्ट, टू डिस्टिंक्ट हमें चूज करना है, तो उसमें से अपन क्या करेंगे, दो जो सेम वाले हैं हमारे उसमें से एक कोई चूज कर लो, ठीक है। तो केस में हमारा क्या था कि दो डिस्टिंक्ट होना चाहिए एंड दो अलाइक यानी कि सेम होना चाहिए। तो देखो सबसे पहले दो डिस्टिंक्ट चूज करने का, या सबसे पहले अपन क्या कर लेते हैं, दो अलाइक जो है उसको चूज कर लेता हूँ। तो दो जो सेम है वो सेम हमारा कहाँ कहाँ से मिल सकता है, या तो एस से मिलेगा या तो एल से मिलेगा, ठीक है। तो ये दोनों ही है जिसमें दो लेटर हमारा सेम हो रहा है, ठीक है। तो इसके तरीके क्या हो जाएंगे दो अलाइक चूज करने के, किसी दो में से हमें एक को चूज करना होगा, या तो एस को या तो एल को। तो हो जाएगा टू सी वन, एंड का मतलब इंटू, ठीक है। अब देखो दो डिस्टिंक्ट चूज करना है, तो ये दो में से मैं किसी एक को चूज कर लिया, तो अभी हमारे पास अवेलेबल क्या क्या बच गए, अगर मैं एस को चूज किया या एल को चूज किया, ठीक है, तो अभी मेरे पास कितने अवेलेबल चॉइस बच गए, देखो मेरे पास अवेलेबल थे एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, ठीक है। तो सिक्स हमारे पास अवेलेबल वर्ड्स थे, S Y L A B U, ठीक है। अब इसमें से हमने क्या किया, किसी एक को चूज कर लिया है जिसमें दो अलाइक को हमने चूज किया है। तो अभी हमारे पास कितने बचे, फाइव, फाइव अवेलेबल चॉइस बच गए, ठीक है। अब फाइव में से हमें क्या करना है, दो डिस्टिंक्ट चूज करना है, तो फाइव सी टू हो जाएगा, ठीक है। तो फाइव सी टू, तो ये हमारा क्या हो गया, ये सबसे पहले अभी हम लोगों ने क्या किया है, सिर्फ चूज किया है, लेकिन हमें वर्ड को फॉर्म भी करना है। तो हमारे पास चार लेटर का देखो वर्ड हो गया, ठीक है। किसी यहाँ पे दो में से किसी एक को चूज किया था हमने और इसमें से फाइव में से किसी दो को चूज किया था, ठीक है। अब देखो फोर लेटर का हमें वर्ड बनाना था, तो फोर का फैक्टोरियल डिवाइड बाय, अब देखो दो हमारा सेम था, जो दो था, जो दो वर्ड है वो सेम है, तो करना पड़ेगा टू फैक्टोरियल से डिवाइड, ठीक है। तो ये हमारे टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स हो जाएंगे जो फॉर्म होंगे। तो इसको सॉल्व कर लो, हमारा आंसर आ जाएगा। तो फाइव सी टू हमारा क्या हो जाएगा, five into four upon two का फैक्टोरियल, ठीक है। तो ये फाइव इंटू यहाँ पे टू का फैक्टोरियल नहीं, सिर्फ टू लिखो, टू का फैक्टोरियल टू ही होता है, तो five into four divide by two, और टू सी वन क्या हो जाएगा, टू, और फोर का फैक्टोरियल को अपन करते हैं four into three into two upon two का फैक्टोरियल टू ही होता है। तो कैंसिल क्या क्या हो गया यहाँ से, ये टू से ये टू कैंसिल, ये भी टू से ये टू कैंसिल हो रहा, तो यहाँ पे आ क्या गया ऊपर में, five into four into four into three, ठीक है। तो ये हमारा इतना सारा आ गया। अब इसको सॉल्व करना है हमें, इसको सिर्फ मल्टीप्लाई करो, हमारा आंसर आ जाएगा। टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स क्या फॉर्म हो सकते हैं। तो ये देखो ट्वेंटी और twenty into three sixty, sixty into four क्या हो जाएगा, टू फोर्टी। तो two forty number of ways हो जाएंगे हमारे, ठीक है, फॉर्म करने के। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।